जय हिंद दोस्तों, UPSC हिंदी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं अवनी सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। यह है हमारी हिस्ट्री की क्लास फिफ्थ, आज सॉरी ज्योग्राफी की क्लास फिफ्थ, हिस्ट्री कंप्लीट करा दी गई है क्लास फिफ्थ। ये है ज्योग्राफी की क्लास फिफ्थ। तो आइए देखते हैं हम एक बात और, इस क्लास का ये जो पीडीएफ है आपको इस Telegram Channel पे मिल जाएगा, UPSC hindi for CS इस चैनल पे आपको मिल जाएगा। Telegram Channel जिन्होंने नहीं ज्वाइन किया वो पीडीएफ प्राप्त करने के लिए ये हमारा ये Telegram Channel ज्वाइन कर लें। तो देखते हैं अपना पहला प्रश्न, भूपर्पटी में किन दो एलिमेंट्स की बहुलता है? भूपर्पटी में यानी कि क्रस्ट में, क्रस्ट में किन दो एलिमेंट्स की बहुलता है? सबसे ज्यादा कौन से दो एलिमेंट्स हैं? तो आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर क्या होगा? सिलिकॉन और एल्यूमिनियम, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वजन के अनुसार, वजन के अनुसार भूपटल पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले तत्व हैं। वजन के अनुसार भूपटल पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले तत्व, तत्व कौन से हैं? तो कौन सा है? ऑक्सीजन है। कितना है? छियालीस प्रतिशत। इसका मैंने कोड बना रखा है, ये ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम और ये क्या है? आई क्या है? आप लोग कमेंट करके बताइए इसको क्या है। आई से चौथे नंबर पे क्या है, आप लोग कमेंट करके बताइए। चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट प्रश्न पे। मेंटल पृथ्वी के कुल आयतन का कितना प्रतिशत भाग घेरे हुए है? मेंटल पृथ्वी के कुल आयतन का कितना प्रतिशत भाग घेरे हुए है? तो आपका उत्तर क्या होगा? तिरासी प्रतिशत भाग को, तिरासी प्रतिशत भाग को घेरे हुए। कितने प्रतिशत भाग को? तिरासी प्रतिशत भाग को घेरे हुए है। और कभी पूछता है ये जो भूपर्पटी है, क्रस्ट, जो ये क्रस्ट है वो कितने प्रतिशत भाग को घेरे हुए है? तो आपका जवाब क्या होगा? जीरो दशमलव पांच प्रतिशत। ये पांच प्रतिशत नहीं होगा, कितना होगा? जीरो दशमलव पांच प्रतिशत। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अच्छा एक बात और कि अगर मेंटल की अगर पूछ ले मोटाई कितनी है, मेंटल की मोटाई कितनी है, तो आपका जवाब क्या होगा? उनतीस सौ किलोमीटर की मोटाई है। कितनी मोटाई है? उनतीस सौ किलोमीटर की मोटाई है। और जो मैग्मा चैम्बर्स हैं, जो मैग्मा चैम्बर्स हैं वो पृथ्वी के इसी भाग में मेंटल में ही पाए जाते हैं। कहाँ पे पाए जाते हैं? पृथ्वी के इसी भाग में मेंटल में ही पाए जाते हैं। ये तिरासी प्रतिशत भाग घेरे हुए हैं कुल पृथ्वी का, और क्रस्ट जीरो दशमलव पांच प्रतिशत घेरे हुए है। नेक्स्ट, क्रस्ट और मेंटल के बीच पाए जाने वाले असंबद्धता को क्या कहते हैं? क्रस्ट और मेंटल के बीच पाए जाने वाले डिसकंटिन्यूटी।
डिसकंटिन्यूटी को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं बताइए? इसको कहते हैं मोहोविसिक असंबद्धता, यानी मोहोविसिक डिसकंटिन्यूटी कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? मोहोविसिक डिसकंटिन्यूटी कहते हैं। क्या कहते हैं? मोहोविक डिसकंटिन्यूटी कहते हैं। अच्छा, ये तो हो गया मोहोविक, लेकिन उप, जो मेंटल मेंटल के बीच, ऊपरी मेंटल और निचले मेंटल के बीच पाए जाने वाले असंबद्धता को क्या कहते हैं? रेपेटी। क्या कहते हैं? रेपेटी असंबद्धता। क्या कहते हैं? रेपेटी असंबद्धता। नेक्स्ट आपसे कभी पूछ ले कि मेंटल और कोर, मेंटल और कोर के बीच, मेंटल और कोर के बीच, ऊपरी कोर के बीच, तो गुटनबर्ग, गुटनबर्ग असंबद्धता, गुटनबर्ग विशाट, पूरे पूरा नाम इसका है गुटनबर्ग असंबद्धता या गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी आप इसको बोल सकते हैं। और अंततः कोर और कोर के बीच में पूछ दे तो, कोर और कोर के बीच में पूछ दे तो मोहोविक, कोर और कोर के बीच में, सॉरी कोर, कोर और कोर के बीच में पूछ दे तो लेहमैन, कौन सा? लेहमैन, लेहमैन असंबद्धता। कोर और कोर के बीच पूछे तो लेहमैन असंबद्धता। नेक्स्ट हम चलते हैं पृथ्वी के केंद्रीय भाग यानी कोर, पृथ्वी के केंद्रीय भाग यानी कोर में कौन से दो एलिमेंट्स सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं? कौन से दो एलिमेंट्स कोर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं? तो वे हैं निकल और फेरस, निकल और फेरस। इसीलिए इसे क्या कहते हैं? नीफे। इसीलिए इसे क्या कहते हैं? नीफे। निकल और फेरस पाए जाते हैं। कभी पूछ दे कोर जो है पृथ्वी के कुल कितने प्रतिशत भाग को घेरा हुआ है, तो आपका जवाब क्या होगा? सोलह प्रतिशत भाग को घेरा हुआ है। आपका जवाब क्या होगा? सोलह प्रतिशत भाग को घेरा हुआ है। नेक्स्ट आपसे प्रश्न पूछ दे पृथ्वी की औसत त्रिज्या क्या है? पृथ्वी की औसत त्रिज्या क्या है? तो पृथ्वी की औसत त्रिज्या है छह हजार सात सौ, छह हजार तीन सौ सत्तर किलोमीटर, छह हजार तीन सौ सत्तर किलोमीटर है औसत त्रिज्या। अच्छा, कभी पूछ दे क्रस्ट से जब हम कोर की तरफ बढ़ते हैं तो क्या तापमान पर क्या असर पड़ता है? तो तापमान बढ़ता है कितना? प्रति बत्तीस किलोमीटर पर एक डिग्री तापमान, वन डिग्री सेल्सियस, एक डिग्री सेल्सियस तापमान क्या होता है? वो इंक्रीज होता है, बढ़ता है। औसत त्रिज्या क्या कहते हैं? रेडियस। त्रिज्या को क्या कहते हैं? रेडियस, औसत एवरेज रेडियस। पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र पर सबसे निचला स्थान, ये ध्यान रखेंगे आप कि स्थलीय क्षेत्र, यहाँ क्या लिखा हुआ है? स्थलीय क्षेत्र पर सबसे निचला क्षेत्र कौन सा है? सबसे निचला क्षेत्र कौन सा है? जॉर्डन में स्थित मृत सागर। जॉर्डन में स्थित मृत सागर जो है वो पृथ्वी का क्या है? सबसे निचला क्षेत्र है।
नेक्स्ट, सबसे पहले यह किसने बताया कि पृथ्वी गोल है? सबसे पहले यह बात किसने बताई कि पृथ्वी गोल है? पाइथागोरस ने बताई थी। किसने बताया था? पाइथागोरस ने बताया था कि पृथ्वी गोल है। और यह किसने बताया था कि पृथ्वी नारंगी के समान है? पृथ्वी जो है वो नारंगी के समान है। यह किसने बताया था? आइजैक न्यूटन ने। आइजैक न्यूटन ने बताया था। किसने बताया था नारंगी के समान? आइजैक न्यूटन ने बताया था। चलिए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पृथ्वी के कुल कितने प्रतिशत भाग पर जल है? बताइए पृथ्वी के कुल कितने प्रतिशत भाग पर जल है? तो इकहत्तर प्रतिशत भाग पर जल है। कितने प्रतिशत भाग पर जल है? इकहत्तर प्रतिशत। तो स्थल कितने प्रतिशत भाग पर है? उनतीस प्रतिशत। अच्छा, कभी रेशियो पूछ दे जल और स्थल का, कभी स्थल और जल का रेशियो पूछ दे तो क्या बताएंगे आप? सेवन इज टू थ्री। क्या बताएंगे? Seven is to three. Next, next है हमारा पृथ्वी की अधिकतम गहराई कितनी है और कहाँ है? पृथ्वी की अधिकतम गहराई पृथ्वी पर, सिर्फ स्थल पर नहीं, पूरे पृथ्वी पर, जल स्थल दोनों मिलाकर के अगर पूछ ले तो अधिकतम गहराई कितनी है? मैक्सिमम डेप्थ, अधिकतम गहराई, मैक्सिमम डेप्थ। अगर आपसे पूछे मैक्सिमम डेप्थ, जो मैक्सिमम गहराई है वो कितनी है, तो क्या बताएंगे? कहां पर है? मोरियाना गर्त, मैरियाना गर्त में है ग्यारह हजार बाईस मीटर। और सर्व, सर्वाधिक ऊंचा पूछे तो, ऊंचा पूछे तो आठ हजार, आठ हजार कितना है? आठ हजार आठ सौ पचास मीटर। किसका है ये? माउंट एवरेस्ट का, माउंट एवरेस्ट का है ये। तो दोनों में अंतर कितना हो गया? बीस हजार मीटर। यानी सब सर्वाधिक गहराई, मैक्सिमम डेप्थ, और क्या है, अब पूछ दे कि सबसे ज्यादा ऊंचाई, मैक्सिमम हाइट जो पीक है, उनमें क्या पूछ दे आपसे कि दोनों में कितना अंतर है, तो बीस हजार मीटर का, यानी बीस किलोमीटर, बीस किलोमीटर का क्या है अंतर है दोनों में। नेक्स्ट, स्थल मंडल की महाद्वीपीय क्षेत्र की मोटाई कितनी है? स्थल मंडल के महाद्वीपीय क्षेत्र की मोटाई कितनी है, तो आपका जवाब क्या होगा? चालीस किलोमीटर, चालीस किलोमीटर। और पूछ दे अगर स्थल मंडल के अलावा महासागरीय क्षेत्रों का पूछे तो बारह से बीस किलोमीटर, बारह से बीस किलोमीटर। नेक्स्ट है, ग्रेनाइट किस प्रकार के चट्टान का उदाहरण है या किस प्रकार के चट्टान से पाया जाता है, तो आपका जवाब क्या होगा? आग्नेय चट्टान से। आपका जवाब क्या होगा? आग्नेय चट्टान से, इग्नियस रॉक जिसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
इग्नियस रॉक बोलते हैं। इग्नियस रॉक के उदाहरण और कौन कौन से हैं? बेसॉल्ट हो गया, पैगमेटाइट हो गया, ग्रेबो हो गया, डायराइट हो गया। बेसाल्ट, पैगमेटाइट, ग्रेबो, डायराइट, ये चारों क्या हैं? आग्नेय चट्टान के उदाहरण हैं। और इस ग्रेनाइट के पूछे कभी कौन से दो घटक हैं, तो इनके दो घटक कौन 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 से हैं? सिलिका और एल्युमिनियम। सिलिका और एल्युमिनियम इनके दो घटक हैं। चलते अपने नेक्स्ट प्रश्न पे। कोडरमा, कोडरमा जो कि झारखंड में, कोडरमा जो कि झारखंड में है, में पाए जाने वाला अभ्रक किन शैलों से मिलता है? किन शैलों से मिलता है? तो आपका जवाब होगा किन शैलों से मिलता है? पैगमेटाइट शैलों से। पैगमेटाइट शैल किस तरह की चट्टान का उदाहरण है? किस तरह की चट्टान से पाया जाता है? आग्नेय चट्टान से, आग्नेय यानी इग्नियस रॉक से पाया जाता है ये पैगमेटाइट। किससे पाया जाता है? इग्नियस रॉक से पाया जाता है। नेक्स्ट, सबसे बड़ा आग्नेय चट्टानी पिंड, कई प्रकार के चट्टानी पिंड पाए जाते हैं। कई प्रकार के चट्टानी पिंड जैसे बैथोलिथ, स्टॉक, लैपोलिथ, सिल, डाइक, बहुत सारे प्रकार के क्या होते हैं, पिंड पाए जाते हैं आग्नेय चट्टानों से बने हुए, आग्नेय चट्टानों से बने हुए। तो इनमें से जो सबसे बड़ा आग्नेय चट्टानी पिंड है, जो सबसे बड़ा आग्नेय चट्टानी पिंड है, उसे क्या कहते हैं हम? बैथोलिथ। बैथोलिथ क्या कहते हैं? क्या कहते हैं इसे? बैथोलिथ कहते हैं। एक प्रकार का ये अंतर्वेदी चट्टान है, इंट्रूसिव रॉक जिसको बोलते हैं। नेक्स्ट, गुंबद आकार शेप, गुंबद आकार, गुंबद आकार का यानी शेप लिए, शेप लिया हुआ ठोस पिंड जो छतरी नुमा कैसा दिखाई देता है? छतरी नुमा दिखाई देता है, दिखाई पड़ता है, उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? छतरी नुमा शेप का गुंबद आकार का लैकोलिथ कहते हैं इसे। क्या कहते हैं इसे? लैकोलिथ कहते हैं, लैकोलिथ कहते हैं। इसी प्रकार का एक चट्टान है सिल। सिल जब मैग्मा भूपृष्ठ के समांतर परतों में फैलकर जम जाता है तो उसे क्या कहते हैं? सिल कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? सिल कहते हैं। ये कहां पर मिलते हैं? छत्तीसगढ़ और झारखंड में। सिल कहां मिलता है? छत्तीसगढ़ और झारखंड में मिलता है। कहां पर मिलता है? छत्तीसगढ़ और झारखंड में। डाइक एक प्रकार होता है, dyke, D Y K E, dyke होता है। जब मैग्मा लंबवत दरार में, लंबवत कैसा हो? लंबवत यानी ऐसे खड़े शेप में ऐसे जम जाए तो उसे क्या कहते हैं हम लोग? Dyke, D Y K E, dyke कहते हैं। तो ये थे हमारे ज्योग्राफी के पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह प्रश्न। आइए इनको फटाफट हम रिवाइज कर लेते हैं।
गुंबद आकार के शेप का ठोस पिंड जो छतरी नुमा दिखाई पड़ता है उसे क्या कहते हैं? लैकोलिथ। सबसे बड़ा आग्नेय चट्टानी पिंड जो अंतर्वेदी चट्टानों से बनता है उसे क्या कहते हैं? बैथोलिथ। कोडरमा जो कि झारखंड में पाए जाने वाले वाला अभ्रक किन शैलों से मिलता है? पेगमेटाइट शैलों से। ग्रेनाइट, ग्रेनाइट किन प्रकार के चट्टानों का उदाहरण है? ग्रेनाइट किस प्रकार के चट्टानों का उदाहरण है? आग्नेय चट्टान। स्थलमंडल, स्थलमंडल की महाद्वीपीय क्षेत्र की मोटाई लगभग कितनी है? 40 किलोमीटर। पृथ्वी की अधिकतम अधिकतम जो गहराई है वो कितनी है और कहां पर है? मोरियाना गर्त की है, कितनी है? ग्यारह हजार, ग्यारह हजार बाईस मीटर है। और सर्वाधिक ऊंचा 8850 क्या है? माउंट एवरेस्ट है। दोनों के बीच में अंतर 20 किलोमीटर का। पृथ्वी के कुल, कुल कितने प्रतिशत भाग पर जल है? कुल कितने प्रतिशत भाग पर जल है पृथ्वी के? कुल कितने प्रतिशत भाग पर जल है? तो इकहत्तर प्रतिशत। सबसे पहले यह किसने बताया कि पृथ्वी गोल है? पाइथागोरस ने। किसने बताया? पाइथागोरस ने। पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र पर वो कौन सा क्षेत्र है? सब पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र पर सबसे निचला क्षेत्र, सबसे निचला क्षेत्र जॉर्डन में स्थित मृत सागर। पृथ्वी की औसत त्रिज्या कितनी है? पृथ्वी की जो औसत त्रिज्या है वो कितनी है? छह हजार सात सौ, छह हजार तीन सौ सत्तर किलोमीटर, छह हजार तीन सौ सत्तर किलोमीटर है। पृथ्वी के केंद्रीय भाग में कौन से दो एलिमेंट सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं? तो निकल और फेरस। कौन कौन से हैं वो? निकल और फेरस। क्रस्ट और मेंटल के बीच पाए जाने वाली असंबद्धता को क्या कहते हैं? मोहोविसिक डिसकंटिन्यूटी। अभी स्टार्टिंग में मैंने बहुत सारी डिसकंटिन्यूटी आपको बताई है। मेंटल पृथ्वी के कुल आयतन का कितना प्रतिशत भाग घेरे हुए है? तिरासी प्रतिशत भाग घेरे हुए है। वजन के अनुसार भूपटल पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन। इसका मैंने एक कोड बताया था आपको, ओसाई। भूपर्पटी पर किन दो एलिमेंट्स की बहुलता है? तो सिलिकॉन और एल्यूमिनियम की। किसकी बहुलता है? सिलिकॉन और एल्यूमिनियम की बहुलता है। किसकी बहुलता है? सिलिकॉन और एल्यूमिनियम की। तो ये थी हमारी आज की ज्योग्राफी की क्लास। डे फाइव ओवर हो गई है। अगर आपने अच्छे से प्रिपेयर किया हुआ तो नेक्स्ट जो पिछले पाँच दिन में आपने पढ़ाई की है, तीस क्वेश्चन पर डे, पंद्रह पंद्रह इंटू फाइव डे, आपके पास डेढ़ सौ क्वेश्चन की सीधे सीधे आपके पास लिस्ट हो गई होगी, जो आपको लगता है बहुत कम है। इन डेढ़ सौ क्वेश्चन को डेली रिवाइज कीजिए, डेली इनको पढ़िए, है ना। और पूरा अगर आप फैक्ट जोड़ेंगे तो डेढ़ सौ इंटू कम से कम थ्री कर लीजिए, साढ़े चार सौ, चार सौ पचास फैक्ट अब तक हो गए। इनके नोट्स बनाइए, इनको रिवाइज कीजिए, इतना कीजिए। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद।